नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आज बात करेंगे सबसे पहले rahul gandhi के बारे में। आपको सबसे पहले मैं ये बता दूं कि दिल्ली में जब हिंसा हुई थी तो देश के गृह मंत्री अमित शाह ने कोई जवाब नहीं दिया। उनकी चुप्पी जो साधे हुई थी लोगों को जो है मन में बहुत सारे सवाल खड़े कर रहे थे। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी कुछ नहीं बोल रहे थे, क्योंकि दिल्ली का जो प्रशासन है वो गृह मंत्रालय के अंदर आता है। तो लोग सवाल पूछ रहे थे ताकि कोई ना कोई जवाब आए, और वही मामला अब आ गया है madhya pradesh में। madhya pradesh में जब से jyotiraditya scindia ने इस्तीफा दिया है तो खास करके madhya pradesh की राजनीति में भौचाल आ गया है। लोगों के मन में तरह तरह के सवाल आ रहे हैं कि अब क्या होगा। हर एक सेकेंड लोगों के लिए एक नया खबर लेके आ रहा है और हमारे spn9news भी आपके सामने लगातार जो है हर तरह की हर तरह से जुड़ी जो खबर है madhya pradesh से वो आपके सामने रख रही है कि आखिर rahul gandhi चुप क्यों हैं, सोनिया गांधी चुप क्यों हैं, कांग्रेस पार्टी की महासचिव प्रियंका गांधी चुप क्यों हैं, क्या उनके पास कोई जवाब नहीं है? आखिर सिंधिया ने अगर इस्तीफा दिया है तो उसके पीछे का क्या कारण है? क्या पहले से ये इस्तीफा देने का जो रणनीति है या उन पे दबाव है बनाया जा रहा था? क्या सिंधिया ने जो इस्तीफा दिया है किसी के प्रेशर में या किसी के दबाव में आने के कारण दिया है, या उन्होंने जो इस्तीफा दिया है वो अपनी मन मर्जी से दिया है? ये बहुत तमाम तरह के सवाल है। लेकिन इस बीच लगातार मीडिया और सोशल मीडिया वाले rahul gandhi और ख़ास करके सोनिया गांधी से सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर इस्तीफा देने का कारण क्या है, इस पे आपकी क्या राय है, आप क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि ये madhya pradesh एक छोटा राज्य नहीं है, एक बहुत बड़ा राज्य है, लेकिन इन लोगों की जो ये चुप्पी है ये लोगों के मन के सवाल को और बढ़ा रही है और लगातार लोग इनसे सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर ये जो सिंधिया जी ने जो इस्तीफा दिया है इसका जिम्मेदार कौन है? क्योंकि kamal nath से एक विधायक नहीं संभल पा रहा है, उनकी विधायक उनकी बातों को नहीं मान रहे हैं, तो एक मंत्री के लिए ये बहुत बड़ा सवाल है। क्योंकि आप देख रहे हैं लगातार उत्तर प्रदेश में के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ में भी लगातार सवाल हो रहे हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी उनसे सवाल पूछा था, उनको फटकार लगाई थी और उन्होंने ये भी कहा था कि यू, यू, यूपी अब जंगलराज हो गया है, लेकिन वही हाल अब madhya pradesh में भी होता जा रहा है, क्योंकि kamal nath मुख्य मुख्यमंत्री हैं। आपको समझना होगा क्योंकि आप एक जिम्मेदारी संवैधानिक पद पे हैं, उसके बावजूद आपके विधायक आपके ही अंडर में नहीं है। आपके विधायक और आपके बीच की समझदारी कहाँ खत्म हो गई है? लोगों का, खास करके लोगों की जो उम्मीदें हैं वो तो और दिन ब दिन टूटता जा रहा है और आने वाले चुनाव में तो और जो है परेशानियां बढ़ेंगी। तो ऐसे में rahul gandhi, सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी की जो चुप्पी है ये शायद कांग्रेस पार्टी को और लोगों से दूर ले जाएगी और इसका जो खामियाजा है भुगतना पड़ेगा, खास करके कांग्रेस पार्टी को। और इसका जो पूरा फायदा है वो भारतीय जनता पार्टी को madhya pradesh में होने वाला है। और madhya pradesh में भारतीय जनता पार्टी को हर एक जो मोमेंट है वो सोने पे सुहागा होने वाला है। वो इसलिए क्योंकि वहाँ दो ही पार्टी है लड़ने वाली, तो इसका पूरा फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलने वाला है। तो कोशिश यही है हमारा कि हम लोग लगातार जो सवाल और जितने भी सोशल मीडिया, जितने भी मीडिया वाले हैं वो लगातार सवाल पूछ रहे हैं rahul gandhi से कि इस्तीफा जो हुआ है 22 विधायकों का, इसका जिम्मेदार कौन है और ये जिम्मेदारी कौन निभाएगा और सवाल का जवाब कौन देगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहें फॉरएवर spn9news। नमस्कार।